नमस्कार दोस्तों, RAONE Stock Market में आप सभी का स्वागत है। तो इस वीडियो में हम बात करने वाले एक छोटे से पेनी स्टॉक के बारे में, जिसका नाम है Alok Industries Ltd. Alok Industries के लिए आज का दिन बहुत ही बड़ा इंपॉर्टेंट था। कंपनी पेश करने वाले थे अपने Q4 के रिजल्ट, क्वार्टर फोर के नतीजे। तो यहाँ पे एक ओवरव्यू कर लेते हैं, कंपनी को प्रॉफिट हुआ है फिर लॉस हुआ है। तो कंपनी ने अब तक की जर्नी में जो रिटर्न दे वो है लगभग 73% के रिटर्न दे। लेकिन देखा जाए तो 2020 के बाद कंपनी ने बहुत ही शानदार रिटर्न देते, क्योंकि रिलायंस इंडस्ट्री का जो नाम है इनके साथ जुड़ा था, इसकी वजह से इतनी बड़ी तेजी आई थी आलोक इंडस्ट्रीज में। लेकिन आपने देखा रहेगा पिछले 2-3 साल से जो स्टॉक एक ही दायरे में घूम रहा है, यहाँ पे कोई भी मोमेंटम नहीं है। ये तो हो गया कंपनी का प्रीवियस परफॉर्मेंस। आप जान लेते हैं एग्जैक्टली जो क्वार्टर फोर के नतीजे उसके बारे में। तो आप लोग चेक कर सकते हैं, आज के दिन कंपनी ने यहाँ पे एक डॉक्यूमेंट अपलोड किया गया है बीएसई की वेबसाइट के ऊपर। तो कंपनी ने जो रिजल्ट पेश किया है उसका एक ओवरव्यू कर लेते हैं। जो पहला कॉलम दिख रहा है वो है इस क्वार्टर का रिजल्ट यानी क्वार्टर फोर का रिजल्ट। जो मिडल कॉलम है वो है क्वार्टर थ्री का रिजल्ट, और जो लास्ट कॉलम दिख रहा है वो है क्वार्टर फोर का रिजल्ट, लेकिन 2023 का यानी पिछले साल का। यहाँ पे जो भी आंकड़े आप लोगों को दिख रहे हैं वो है करोड़ में, मतलब बहुत बड़े बड़े आंकड़े। तो यहाँ पे जो आंकड़ा रहता है बहुत ही बड़ा रहता है। तो एक जस्ट ओवरव्यू कर लेते हैं, टोटल इनकम के साथ स्टार्ट करते हैं। तो टोटल इनकम पर या फिर टोटल रेवेन्यू मतलब होता क्या है, जैसे कि कंपनी ने बिजनेस कितना किया मार्केट में, अपने प्रोडक्ट को कितना बेचा है और कस्टमर से कितना पैसा ब-, मिला है, उसको टोटल इनकम कहा जाता है। तो यहाँ पे हाईलाइट कर देता हूँ, ये है टोटल इनकम का जो बोर्ड में दिख रहा है वो। तो इस बार जो आंकड़ा है वो है लगभग 1440, आप लोग चेक कर सकते हैं। आंकड़ा करोड़ में मतलब बहुत ही बड़ा है। जो लास्ट क्वार्टर में हुआ था लगभग 1217 और लास्ट ईयर के क्वार्टर फोर में हुआ था लगभग 1520। तो आप लोग चेक कर सकते हैं कंपनी का जो परफॉर्मेंस है क्वार्टर टू क्वार्टर बढ़ा है, लेकिन देखा जाए तो ईयर टू ईयर कंपनी का जो है टोटल इनकम थोड़ा बहुत घट गए। ये तो गया टोटल इनकम के बारे में। अब देख लेते हैं कंपनी ने कितने एक्सपेंसेस किए यानी खर्चे कितने किए। कभी भी बिजनेस चलाने के लिए थोड़े बहुत खर्चे करने पड़ते हैं कंपनी को, वो भी देखना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो यहाँ पे टोटल एक्सपेंसेस है। तो इस क्वार्टर में कंपनी को जो एक, जो सॉरी इस क्वार्टर में जो कंपनी ने लगभग एक्सपेंसेस किए वो है 1640 के आसपास है। लास्ट क्वार्टर में लगभग 1430 के आसपास था और लास्ट ईयर के क्वार्टर फोर में था लगभग 1820। तो आप लोग ऑब्जर्व कर सकते हैं कंपनी का जो यहाँ पे क्वार्टर टू क्वार्टर जो खर्चे बढ़ गए और ईयर टू ईयर कम हो गए। एक अच्छा साइन है, ऐसा मान के चल सकते हैं। आप जान लेते हैं टोटल नेट प्रॉफिट। तो नेट प्रॉफिट मतलब होता क्या है, यहाँ पे टोटल इनकम से खर्चे यानी एक्सपेंसेस माइनस करना है, जो भी आंकड़े बचते उसको टोटल नेट प्रॉफिट में गिना जाता है, यानी कि कंपनी को उतना शुद्ध मुनाफा हुआ ऐसा मान के चलते। तो यहाँ पे आप लोग चेक कर सकते हैं, यहाँ पे टोटल नेट प्रॉफिट यानी टोटल कॉम्प्रिहेंसिव इनकम। तो अगर आंकड़ा अगर बैलेंस शीट में मा-, ब्रैकेट में दिखता है तो इसका मीनिंग ये है कि कंपनी को घाटा हुआ है। तो इस बार का जो घाटा है 206 यानी 206 करोड़ का घाटा हुआ है। लास्ट क्वार्टर में चेक कर सकते हैं 218 था और लास्ट ईयर के क्वार्टर फोर में था लगभग 300 के आसपास। तो आप लोग ऑब्जर्व कर सकते हैं कंपनी का जो घाटा है क्वार्टर टू क्वार्टर और ईयर टू ईयर कम हुआ है। एक अच्छा साइन है, कंपनी का घाटा कम होना बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आने वाले क्वार्टर में कंपनी पॉजिटिव नेट प्रॉफिट दिखाते हैं तो मैं भी स्टॉक के प्राइस में जंप देखने के लिए मिल सकती है। ये तो क्या कंपनी के क्वार्टर फोर के रिजल्ट के बारे में आप जान लेते कौन से कंपनी ने यहाँ पे बोनस दिया है। तो यहाँ पे Nidhi Granites करके कंपनी, छोटी सी कंपनी स्मॉल कैप कैटेगरी में आते हैं। स्टॉक का प्राइस है दो सौ नौ रुपये। अब तक के रिटर्न दे कंपनी ने दो हज़ार सौ परसेंट के शानदार रिटर्न दे। तो कंपनी ने यहाँ पे बोर्ड का मीटिंग रखा था यहाँ पे बोनस का रिकॉर्ड डेट सेट करने के लिए। तो मार्च महीने में कंपनी ने अनाउंसमेंट किया था बोनस का वन रेस्ट टू वन का रेशियो है, एक शेयर के बदले एक एक्स्ट्रा शेयर मिलने वाला है। उसके साथ कंपनी ने आज के दिन इसका रिकॉर्ड डेट सेट किया है। तो जो रिकॉर्ड डेट कंपनी ने सेट किया है वो है सेकेंड मई। तो सेकेंड मई से वन बिजनेस डे माइनस कीजिए, जो भी डेट आएगा उससे पहले अगर आप बाई करते तो आप लोगों को बोनस का फ़ायदा मिलेगा। लेकिन जो भी कंपनी रिस्की कैटेगरी में आते हैं तो जो भी पैसा लगा रहे आप लोग खुद का स्टडी ज़रूर कीजिए। ये तो थे दो कंपनी के लिए वीडियो आज का। अगर वीडियो अच्छा लगा तो लाइक कर सकते हैं और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर सकते हैं।